Hello and welcome to Agrawal classes. मैं हूं CA Karan Satija दोस्तों, और इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि 70 डेज में आप लोग CA Inter को कैसे क्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है क्या आपको दोनों ग्रुप देना है या सिंगल ग्रुप देना है। देखो दोस्तों ये जो पॉइंट है ये अपने पर्सनल कैपेबिलिटीज़ के ऊपर रहता है, अपना ग्रास्पिंग पावर, आपका पढ़ाई करने का टाइम, आपका लेवल ऑफ प्रिपरेशन। तो ये इंडिविजुअल कंसेप्ट है, आप इंडिविजुअली डिसाइड करो आपको सिंगल ग्रुप देना है या बोथ ग्रुप देना है। मैं दोनों के लिए प्लान लेके आया हूँ, मैं स्टार्ट करूंगा बोथ ग्रुप के साथ। सर ये प्लान रहेगा आपका ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक। और चिंता मत करो दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों ने एक दो दिन बाद भी देखा रहेगा तो एक दो दिन का शफल टाइम है, उतना आप लोग मैनेज कर लेना, उतना मैंने आप लोगों के लिए बाद में बफर टाइम भी दिया हुआ है। सबसे पहले दोस्तों अगर आप लोग बोथ ग्रुप्स देने वाले हो तो कंपलसरी बाय हुक और बाय क्रुक कुछ भी करके आपके दो रिवीजन होने चाहिए। और अगर आप लोग सिंगल ग्रुप देने वाले हो तो आपके मिनिमम तीन रिवीजन होने चाहिए। सर ये कैसे पॉसिबल हो गए बता रहा हूँ, टेंशन मत लो। तो सबसे पहले अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हो तो आपका जो फर्स्ट फेज है ना दोस्तों वो स्टार्ट होगा ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी सितंबर तक, यानी कि फोर्टी डेज मिलेंगे आपको आपका फर्स्ट रिवीजन कंप्लीट करने के लिए। थर्टी सितंबर के बाद में यानी कि आपका थर्टी फर्स्ट सितंबर से लेकर ट्वेंटी अक्टूबर तक आपको सेकेंड रिवीजन के लिए टाइम मिलने वाला है। और उसके बाद में रहेगा आपका फेज थ्री। तो देखो इन डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले जो आपका फेज वन रहेगा जो कि स्टार्ट होगा ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी सितंबर तक, यानी कि आपके पास रहेंगे कुल फोर्टी डेज। इसके अंदर देखो दोस्तों आपके पास दो ऑप्शन रह सकते हैं, आप दिन में दो सब्जेक्ट को स्टडी करो या तीन या चार सब्जेक्ट को स्टडी करो। मैं पर्सनली ये डिटेल प्लान मैं मेरे अकॉर्डिंगली बता रहा हूँ आपको, जो मैंने फॉलो किया था या जो मैंने देखा है जिससे रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आते हैं कि पर डे आप लोगों ने दो सब्जेक्ट को फॉलो करना चाहिए, आपका कमांड ज़्यादा स्ट्रांग होता है उन दो सब्जेक्ट्स के ऊपर। मैं उस हिसाब से प्लान बता रहा हूँ, आप अपने हिसाब से भी इसको मॉडिफाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले दोस्तों एक बात को डिसाइड कर लो, आपने दिन में एक थ्योरी और एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट को उठाना है। तो मैं आपको जो फर्स्ट पेज बता रहा हूँ, आप सब्जेक्ट्स वापस से आपके हिसाब से चेंज कर सकते हो। ये सब्जेक्ट्स मैंने मेरे हिसाब से बनाए हुए। अगर आपको भी कंफ्यूजन है कौन से सब्जेक्ट्स आपने कब करने चाहिए तो प्लीज दोस्तों आप लोग सिर्फ इसी प्लान को फॉलो करो, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आएगा, मेरी गारंटी। सबसे पहले जो आपका फर्स्ट फेज रहेगा, देखो दोस्तों कुल फोर्टी डेज है हमारे पास, आठ सब्जेक्ट पढ़ने हैं, यानी कि आपके पास देखा जाए तो एक सब्जेक्ट के लिए पांच दिन बचते हैं, ठीक है। बट अगर एक ही दिन में आप एक पूरा एक ही सब्जेक्ट करते बैठते हो तो एक टाइम के अंदर ना वो मोनोटोनस हो जाता है, वो एनर्जी नहीं बचता है, वो एंथुसियाज्म नहीं बचता है वो सब्जेक्ट को पढ़ने का। इसके लिए मेरा सजेशन है आप एक दिन में दो सब्जेक्ट को पढ़ो। सबसे पहले ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी सितंबर तक according to my time table आप लोगों ने पढ़ना चाहिए अकाउंट्स और ऑडिट, यानी कि ग्रुप वन भी हो गया, साथ में ग्रुप टू का भी टच नहीं भूलोगे आप लोग। जो सेकंड फेज है थर्टी फर्स्ट अगस्त से लेकर नाइन्थ सितंबर तक आप लोग कंप्लीट कर लो आपका एडवांस अकाउंट, साथ में लॉ ले लो, वापस से ग्रुप टू ग्रुप वन का सब्जेक्ट आ गया। फिर अगले इसमें टेंथ सितंबर से लेकर नाइनटीन सितंबर तक आप लोग कॉस्टिंग ले लो एंड उसके साथ में ई I S S M को कंप्लीट कर लो। और लास्ट जो फेज रहेगा ट्वेंटी सितंबर से लेकर थर्टी सितंबर तक, उसमें आप टैक्स और साथ में एफ एम और ई एफ एफ को कवर कर लो।
प्लान ऐसा ही बनाया गया है दोस्तों, कभी आपको ना मन में ये डर नहीं आना चाहिए यार मैं ग्रुप वन पढ़ रहा हूँ, मेरा ग्रुप टू भी बाकी है, यानी कि आप रोज है ना दोनों ग्रुप को टच कर रहे हो, यह काफी बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। जो आपका सेकंड फेज रहेगा ना दोस्तों, फर्स्ट अक्टूबर से ट्वेंटी अक्टूबर का चलने वाला है, उसके अंदर आप लोगों को आइडेंटिफाई करने हैं आपके तीन सब्जेक्ट जो स्ट्रांग है। कब आइडेंटिफाई करने हैं दोस्तों? जब आप लोग यहाँ पे पढ़ रहे हो। उसको आपके सब्जेक्ट्स को तीन कैटेगरी में बाइफर्केट कर लो, स्ट्रॉन्ग, मॉडरेट और आपके जो वीक सब्जेक्ट है। वीक यानी कि जिसमें आपका कॉन्फिडेंस ज्यादा बिल्ड नहीं हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को जो सेकेंड फेज में आपके स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है छह दिन के अंदर। सर लेकिन वीक सब्जेक्ट को करना चाहिए ना, वो तो हमारे स्ट्रॉन्ग नहीं है, वीक है, हमें उसके ऊपर ज्यादा ध्यान देना है। दोस्तों ध्यान से सुनना, मैंने स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को पहले कंप्लीट करने क्यों बोला? एक तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होएगा कि आपको मार्क्स मिलने वाले हो। दूसरी बात ऐसे भी हो सकता है ना कि जो आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है वो चार या पांच दिन के अंदर कंप्लीट हो गए, तो एक एडिशनल डे मिलेगा आपको आपके वीक सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करने के लिए, है ना। अगर यही अगर मान लो आप लोग पहले वीक लेके बैठ गए, आठ के जगह पे दस दिन चले गए, तो ना ठीक से आपके वीक सब्जेक्ट का स्टडी होगा, ना आपको स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को और पढ़ने के लिए टाइम मिलेगा। तो सबसे पहले आपके स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को आपको खत्म करना है, तीन स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट आपको आइडेंटिफाई करने हैं। फिर डिपेंडिंग अपॉन इंडिविजुअल आपके जो मॉडरेट सब्जेक्ट है वो दो तीन हो सकते हैं, वीक भी दो तीन हो सकते हैं। तो फेज टू यानी कि जो आपका सेकेंड रिवीजन का स्लॉट है उसमें पहले स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लो पहले छह दिन में, बाद में आपके जो मॉडरेट सब्जेक्ट है उनको फिर से छह दिन दे दो, और लास्ट में आपके वीक सब्जेक्ट को आपने आठ दिन देना है। देखो दोस्तों ट्राई करना है, ये वीक सब्जेक्ट आपके तीन से ज्यादा नहीं होने चाहिए, मैक्सिमम तीन रहने चाहिए। क्लियर है सबको? फिर आता है आपका फेज थ्री। ये फेज थ्री के अंदर दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ M T P plus R T P plus past examination question के ऊपर फोकस करना है। दोस्तों ये सबसे बड़ा सी एग्जाम में मिथ है कि ये मेरे पहले वाले अटेम्प्ट में आया था या उसके पहले वाले अटेम्प्ट में आया था तो मेरे अटेम्प्ट में नहीं आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हो, ये एक मिथ को अपने माइंड से निकाल लो कि पिछले एग्जाम में आया अभी नहीं आएगा, नहीं होगा, आ सकता है आपके एग्जाम में। तो ये जो आपके अगले आठ दिन है, ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी एट अक्टूबर तक, यानी कि कुल आठ दिन में आपको डेली वन सब्जेक्ट को उठाना है। उसका आपने जो भी आपके नोट्स वगैरह रहेंगे, समरी नोट्स, वीडियोस, जो थोड़ा टाइम देख लेना है। फिर आपको डेली उसका एमटीपी, आरटीपी और प्रीवियस एग्जामिनेशन को गो थ्रू करना है daily each and every subject का। ट्वेंटी एट अगस्त तक आप लोग यहाँ तक क्लियर हो जाओगे। ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त दोस्तों मैंने एक स्पेयर डे रखा है आप लोगों के लिए। अगर कभी आपका टाइम टेबल में कुछ भी प्लस माइनस हो गया या कोई कंसेप्ट को आपको वापस से एक बार अच्छे से पढ़ना है तो जो आपको करना है आप ट्वेंटी नाइन अक्टूबर को कर सकते हो। और बच रहा थर्टी, थर्टी फर्स्ट एंड फर्स्ट आपको एक्सक्लूसिवली देना है आपके फर्स्ट पेपर यानी कि अकाउंट्स के ऊपर। देखो दोस्तों फर्स्ट पेपर आपका कॉन्फिडेंस को बहुत अच्छे से बूस्ट करेगा। इसके लिए मेरा सजेशन है कि आप लोग ज़्यादा टाइम प्रिपरेशन के लिए दो, क्योंकि अगर फर्स्ट सब्जेक्ट ही, फर्स्ट पेपर ही आपका एकदम बेहतरीन गया तो आगे का एग्जाम भी आपके लिए ईजी हो जाएगा।
सर अभी बात करेंगे हम लोग सिंगल ग्रुप वालों की। तो दोस्तों सिंगल ग्रुप में आपको सिर्फ चार ही सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। मैं अज्यूम कर रहा हूँ आप लोग ग्रुप वन देने वाले हो, अगर ग्रुप टू भी दे रहे हो तो सिर्फ सब्जेक्ट के नाम चेंज हो गए, but plan as it is रहेगा आपका। तो अगर आप सिंगल ग्रुप दे रहे हो दोस्तों, आपके कम से कम तीन रिवीजन होने चाहिए। तो आपका फर्स्ट फेज रहेगा ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से लेकर चार सितंबर, जहाँ पे आपको कंप्लीट करना है टैक्स और कॉस्टिंग। सेकेंड फेज रहेगा आपका पाँच सितंबर से लेकर बीस सितंबर, जहाँ पे आपको कंप्लीट करना है अकाउंट्स और लॉ। मैं बात कर रहा हूँ ये ग्रुप वन की। और दोस्तों अगर आप लोग ग्रुप टू देना चाहते हो तो मैं तुरंत बाजू में लिख देता हूँ, यहाँ पे आपका एडवांस अकाउंट्स कंप्लीट होना चाहिए और साथ में आपको करना है ऑडिट। और बचे हुए टाइम में आपको F M E F F के साथ करना है ई I S और एस एम। तो यानी कि यही शेड्यूल जहाँ पे नीचे मैंने टैक्स और कॉस्टिंग लिखा है आपको क्या फॉलो करना है, एडवांस अकाउंट्स और ऑडिट, और जहाँ पे अकाउंट्स और लॉ लिखा है आपको क्या फॉलो करना है, एफ एम और उसके साथ में ई I S S M. ठीक है, आपका फेज टू सिंगल ग्रुप वालों आपका फेज टू कब चालू होगा, ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर से लेकर थर्टी फर्स्ट सितंबर तक, जहाँ पे आपको करना है टैक्स और कॉस्टिंग, और ग्रुप टू वाले क्या करेंगे, एडवांस अकाउंट्स और ऑडिट। फिर फर्स्ट अक्टूबर से टेंथ अक्टूबर आपको करना है अकाउंट्स और लॉ, यानी कि ए एफ एम और, अ, ई I S S M जो ग्रुप टू दे रहे हैं। उसके बाद में आपका फेज थ्री फिर चालू होगा इलेवन अक्टूबर से सिक्सटीन अक्टूबर, यानी कि यहाँ पे आपको एकदम डिटेल स्टडी करना है, है ना। यहाँ पे आपको थोड़ा सा लिबर्टी मिलता है, थोड़ा सा आपको डिटेल में इतना नहीं जाना है। और यहाँ पे तो भैया सिर्फ पांच दिन है, पांच दिन में यानी कि डेली एक एक दो दो चैप्टर आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे। फिर बच्चों आपका फेज थ्री चालू होगा ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर। रादर ये फेज थ्री नहीं बोलूंगा मैं इसको, फेज फोर रहेगा ये आपका, जहां पे आपको डेली वन सब्जेक्ट का एमटीपी आरटीपी पास एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। उसके अंदर ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट आपके लिए मैंने दो दिन स्पेयर में रखे क्योंकि आपके पास टाइम था अच्छा खासा। इन दो दिन में दोस्तों आराम नहीं करना है आपको, जो लेकिन आपके हिसाब से इंपॉर्टेंट लग रहा है, यानी कि यार सर मैं ना ये पॉइंट्स को बार बार बोल रही हूँ, मुझे लॉ के सेक्शंस याद नहीं आ रहे, मुझे पीजीबीपी में दिक्कत आ रहा है, मुझे कैपिटल गेन याद नहीं आ रहा है, मुझे अकाउंट्स में प्रॉब्लम आ रहा है, मुझे कॉस्टिंग में आ रहा है, जो भी चीज़ आपको प्रॉब्लम दे रही है ना दोस्तों, उसको आपको पक्का करना है ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट के अंदर। फिर बच रहे ट्वेंटी नाइन, थर्टी एंड फर्स्ट आपको क्या करना है, आपको पूरा का पूरा अकाउंट्स के ऊपर ध्यान देना है। यहाँ पे थर्टी फर्स्ट का भी दिन है आपके पास, याद रखना दोस्तों। यहाँ पे अकाउंट्स बोलो या फिर जो आपका मॉड्यूल टू का फर्स्ट पेपर रहेगा एडवांस अकाउंट्स, उसकी बात कर लो, जो भी है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट रहता है फर्स्ट पेपर में आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होना, वो डिसाइड करेगा आपका रिजल्ट पास या फेल। यानी कि उसका जो कॉन्फिडेंस रहता है ना वो अगले छः सात पेपर्स में आपका कैरी होता है। तो एकदम अच्छे से आपके पहले पेपर की तैयारी करके जाना।
और ये जो भी मैंने आप लोगों को अभी बताया, ये पूरा डिटेल स्टडी प्लान मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद आया रहेगा दोस्तों तो प्लीज़ इसको लाइक करना और मैक्सिमम जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करो। देखो दोस्तों, अकेले पास हो तो अपने दोस्तों को भी हेल्प करो पास होने में। और अगर और कोई भी आपको गाइडेंस लग रहा रहेगा दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना मुझे आपको और कौन सा गाइडेंस चाहिए, मैं उसके लिए भी वीडियो लेके आ जाऊंगा। But until then stick to this plan. चलो, thank you guys, see you soon, bye bye and best of luck for your exams.